दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप अच्छे से होंगे और अपनी तैयारियों में लगे होंगे। मैं SKP triple S point में आपका स्वागत करता हूं और वीडियो के इस पार्ट में मैं लेकर आया हूं आवर्ती दशमलव भिन्न पर आधारित क्वेश्चंस, यानी नॉन टर्मिनेटिंग decimal fractions क्या होते हैं और उनको सिंपल फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, आज इन्हीं पर बात होगी। और आवर्ती दशमलव भिन्न के योग यानी उनका एडिशन कैसे करेंगे, उनका सब्ट्रैक्शन कैसे करेंगे और दो इस तरह के नंबर्स का कैसे मल्टीप्लिकेशन होगा, कैसे डिवीजन होगा, ये सब बातें आज के वीडियो में होने वाली हैं। वीडियो के पार्ट वन में मैंने इसका पूरा कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट बताया हुआ है, तो मैं चाहूंगा कि आप वीडियो का पार्ट वन जरूर देखें ताकि आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो सके और उसमें जो ट्रिक्स यूज किए गए हैं उन ट्रिक्स से भी आप परिचित हो सकें। तो वीडियो के इस पार्ट में हम लोग केवल क्वेश्चंस करेंगे और वो क्वेश्चंस कैसे होंगे कि आवर्ती दशमलव भिन्न पर आधारित जो योग है, वर्गमूल है, आपस में गुणा है, सब्ट्रैक्शन है और उनका डिवीजन है। तो आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर एक से बात शुरू करते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर एक है, इसमें दिया है कि 1.2 पर बार इंटू 0.03 पर बार लगा है। अब बार वाले के बारे में आपको मालूम है कि अगर किसी दशमलव के बाद किसी अंक पर बार लगा होता है तो उसे कैसे सिंपल भिन्न में बदलते हैं, यानी साधारण भिन्न में कैसे बदलते हैं। तो एक दशमलव दो पर बार गुणे दशमलव जीरो तीन, ये पूरा बार लगा है। तो ये जो एक दशमलव दो है, दो पर बार है, इसको हम लोग ऐसे लिख लेंगे और इसमें ये गुणा होगा जीरो थ्री पर पूरा बार लगा है। अब इसे सिंपल यानी साधारण भिन्न में बदलेंगे तो वन प्लस इसको बदलेंगे तो टू बाई नाइन हो जाएगा। दशमलव के बाद जितने अंक पर बार लगा होता है उसके बदले हर में उतने नौ बना देते हैं और अंश में वो सिर्फ नंबर यानी वो सिर्फ अंक लिख दिया जाता है। तो जैसे दो पर केवल दशमलव के बाद केवल एक अंक पर बार लगा था तो एक नौ बन गया और दो ऊपर सिंपली बिना बार बिना दशमलव के दो लिख दिए।
अब इसमें यहां भी इसे साधारण भिन्न में बदल लेना है। तो देखिए दशमलव के बाद दो अंकों पर बार लगा है, इसका मतलब कि यहां डिनोमिनेटर में दो नौ लिखना पड़ेगा, यानी नाइन नाइन यानी नाइन्टी नाइन, और ऊपर जीरो तीन लिखेंगे या सिर्फ तीन लिख सकते हैं, जीरो तीन लिखें या सिर्फ तीन। तो देखिए ये जब इसको सॉल्व करेंगे तो नौ एकम नौ दो ग्यारह, यानी ग्यारह बटा नौ गुणे तीन बटा निन्यानवे हो गया। अब देखिए ये तीन से नौ तीन बार में कट गया और ग्यारह से निन्यानवे नौ बार में कट गया, तो ये हो गया एक बटा ट्वेंटी सेवन। और एक बटा सत्ताईस में यानी एक में सत्ताईस से जब भाग देंगे तो ये आ जाएगा जीरो तीन सात और ये पूरे पर बार। तो आप देखिए एक में सत्ताईस से भाग दे करके हम लोग देख सकते हैं। देखिए दशमलव बनाएंगे तो यहां जीरो बनेगा, एक और जीरो बनाएंगे तब हंड्रेड होगा, और सत्ताईस तिया इक्यासी तीन बार जाएगा, और दस में से एक गया नौ और यहां नौ में से आठ गया एक, ये नब्बे हो गया। अब देखिए ये जाएगा सात सात उनचास, सात दूनी चौदह और चार अठारह, तो सात बार सात सात उनचास के नौ हासिल चार, सात दूनी चौदह चार अठारह। देखिए दस में से नौ गया एक और फिर ये जीरो जीरो, फिर यहाँ एक आ गया, फिर यही नंबर रिपीट होने लगेगा कि एक जीरो बनेगा, फिर एक जीरो, यहाँ एक जीरो, फिर थ्री, फिर सेवन, और ये रिपीट होकर के हमको दशमलव जीरो थ्री का बार मिल जाएगा। तो इस तरह से ये हमको उत्तर मिल गया और ये ऑप्शन डी सही है। तो देखिए इसमें हम लोगों ने बिल्कुल सिंपली और मैंने काफी डिटेल से लिख दिया है ताकि आपको एक बार पता चल जाए कि इसमें क्या प्रोसेस अपनाया जा रहा है और किस तरह से हम लोग इसे सॉल्व कर पाए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर दो में दिया है कि three point eight seven, eight seven पर देखिए बार लगा है, minus two point five nine और फाइव नाइन पर बार लगा है और इसको सॉल्व करके बताना है। अब यहां सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो यह ऑप्शन दिया गया है यह ऑप्शन बार में ही दिया है, यानी इसका आंसर बार में ही आपको बताना है, सिंपल फ्रैक्शन में नहीं बताना है, साधारण भिन्न में नहीं बताना है। तो बार में उत्तर बताने के लिए आपको इस ट्रिक्स का ध्यान रखना होगा। देखिए हम लोग क्या करेंगे कि 3.87, ये 87 को तीन बार लिख लेंगे, यानी eight seven, eight seven, eight seven और ये डॉट डॉट। आप चार बार लिख सकते हैं, पांच बार लिख सकते हैं, नहीं मिनिमम तीन बार लिखेंगे ताकि हमको ये पता चल सके कि ये किस तरह से इसका रिपीटिशन मिलेगा। दूसरा 2.59, इसको भी तीन बार लिख लेंगे।
और देखिए यहां पर दो दशमलव के बाद दो अंक पर बार लगा है, यहां भी दशमलव के बाद दो अंक पर बार लगा है, तो ये लिखने में भी काफी सुविधा हो गया, काफी आस, आसान हो गया। अब इसे माइनस करना है। देखिए सत्रह में से नौ गया, नौ आठ सत्रह, सात में से पांच गया दो, और यही चीज यहां भी आठ दो आठ दो और तीन में से दो गया एक, और ये बार बार आएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये जो दो अंक है अट्ठाईस अट्ठाईस, ये रिपीट हो रहा है। तो जो अंक बार बार रिपीट होता है, पुनरावृत्ति जिस अंक की होती है, तो उसके ऊपर बार लगा देते हैं, यानी 1.28 पर बार लगा देंगे और यही हमारा आंसर होगा। तो ये आंसर ऑप्शन डी में है। तो I hope कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी और इस ट्रिक्स का इस्तेमाल करेंगे तो आपको तुरंत बार में ही उत्तर मिलेगा। बाकी अगर आप इसे सिंपल भिन्न में कन्वर्ट करके करेंगे तो वो काफी टाइम टेकिंग वाला होगा और बार में उत्तर निकालने के लिए फिर भाग देना पड़ेगा, और ये आपको डायरेक्ट बार में उत्तर लेकर आता है। तो I hope कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन नंबर तीन है और इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए कि 3.36 पर बार लगा है, माइनस टू पॉइंट जीरो फाइव पर बार लगा है और प्लस वन पॉइंट थ्री थ्री पर बार लगा है और इसे सॉल्व करना है। आप यहां पर देखिए कि जो ऑप्शंस दिए गए हैं, इस ऑप्शंस में दो ऑप्शन ऐसे हैं जिन पर बार लगा हुआ है और दो ऑप्शन ऐसे हैं जिन पर बार नहीं लगा है। तो बार न लगने वाला तो आंसर होने की संभावना ही नहीं है, ये जान लीजिए, क्योंकि बार लगने वाला ही आंसर यहां से मिलेगा। अब हम लोगों को करना क्या है कि जो प्लस वाला है उनको पहले ऐड कर लेंगे और फिर माइनस को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। तो प्लस वाले को ऐड करने के लिए क्या करेंगे, देखिए इनका दो दो का हम लोग तीन पेयर बनाएंगे, यानी 3.36, 36, 36, कम से कम तीन पेयर बनाएंगे और इसमें ऐड करेंगे 1.33, 33, 33 और ये डॉट डॉट। अब इसे हमको ऐड कर लेना है क्योंकि ये दोनों प्लस हैं तो इनको ऐड कर लेंगे, जोड़ लेंगे। अब देखिए सिक्स और थ्री ये नाइन, ये सिक्स नाइन सिक्स नाइन सिक्स और ये हो गया फोर, तो four point six nine six nine और ये चलने लगा। अब इसमें से इसे माइनस करना है 2.05 बार को, तो 2.05 बार 05 05 और ये माइनस हो रहा है।
तो माइनस करेंगे तो देखिए नौ में से पाँच गया चार और ये सिक्स आ गया, फिर नौ में से पाँच गया चार, सिक्स, चार, सिक्स और चार में से दो गया दो। तो देखिए ये six four six four six four ये अब रिपीटिशन होने लगा। तो फाइनली आंसर क्या हो जाएगा, टू पॉइंट सिक्स फोर और सिक्स फोर पर बार लगा देंगे क्योंकि सिक्स फोर सिक्स फोर ये रिपीट हो रहा है। तो ये आंसर आ गया टू पॉइंट सिक्स फोर पर बार और ये ऑप्शन डी सही है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए यहां पर मल्टीप्लाई है, दशमलव चार पांच पर बार लगा है और उसमें मल्टीप्लाई किया गया है दशमलव एक का, ये दशमलव एक है। तो क्या करेंगे देखिए यहां पर दशमलव चार पांच को अब साधारण भिन्न में बदलना पड़ेगा क्योंकि इसको इस तरह से हम मल्टीप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो इसे साधारण भिन्न भिन्न में बदलेंगे तो हर में यानी डिनोमिनेटर में दशमलव के बाद जितने अंक पर बार लगा होता है उतने नौ बना लेते हैं। तो यहां पर दो बार नौ बना लेंगे और ऊपर लिख दिए पैंतालीस। अब इसमें गुणा होना है दशमलव एक का। अब दशमलव एक को एक बटा दस लिखेंगे, दशमलव एक को हम लोग एक बटा दस लिखेंगे, तो एक बटा दस लिख दिए। अब देखिए इसे आप पांच से काट सकते हैं, पांच नवा पैंतालीस और पांच दूनी दस और नौ से ये कट गया ग्यारह बार में, तो ये हो गया एक बटा बाईस। अब एक में बाईस से भाग देना है तो अब ये बार में उत्तर लेकर आ जाएगा। दशमलव के बाद जीरो लगाएंगे तो दस ही हुआ, फिर एक जीरो बनाना पड़ेगा तब ये सौ हुआ। और बाईस चौक अठासी, चार बार जाएगा, दस में से आठ गया दो और यहाँ नौ में से आठ गया एक, फिर ये एक सौ बीस हो गया और बाईस पाँचे एक सौ दस, पांच बार गया। देखिए जीरो और दो में से एक गया एक, फिर ये यहां से शुरू होगा, फिर आपको जीरो चार पाँच जीरो चार पाँच ये आने लगेगा, क्योंकि यहां पर वन जीरो आ गया तो फिर एक जीरो बनाएंगे तो फिर चार बार ले जाएंगे, उसके बाद फिर पांच बार, और ये आपको रिपीट होता रहेगा। तो इसके जगह पर आपको मिल गया दशमलव जीरो चार पांच। अब देखिए जीरो नहीं रिपीट हो रहा है, जीरो भी रिपीट हो रहा है, तो ये पूरा बार आएगा। यहां पर ये देखिए दस आ गया, एक जीरो बनेगा तो जीरो नहीं रिपीट होगा सारी। यहां पर चार पांच चार पांच आएगा, जीरो नहीं रिपीट होगा, तो ये हमारा बार हो जाएगा चार पांच पर। यहां पर देखिए एक बार यहां जीरो बनाया गया, तो अब देखिए यहां पर दस आ गया और एक जीरो बनेगा, फिर ये चार बार पांच बार जाएगा, तो जीरो नहीं रिपीट हो रहा, जीरो को छोड़ करके चार और पांच सिर्फ रिपीट होगा और इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर पांच में दशमलव चार बार का वर्गमूल पूछ रहा है, यानी वर्गमूल निकालना है। किसका निकालना है वर्गमूल? दशमलव चार और बार। तो सबसे पहले हम लोग इसको साधारण भिन्न में बदलेंगे, तो ये चार बटा नौ हो गया। देखिए जितने दशमलव के बाद जितने अंक पर बार लगा होता है उतने ही हर में नौ बना देते हैं। अब इसे वर्गमूल निकालना है तो अंडर रूट करना पड़ेगा, तो इसका वर्गमूल आ जाएगा दो बटा तीन। देखिए चार का वर्गमूल दो और नौ का वर्गमूल तीन। बीच में थोड़ा सा डिस्टरबेंस हो गया था, इसके लिए सॉरी। तो ये देखिए टू पॉइंट, इसका वर्गमूल जो है टू बाई थ्री हो जाएगा और टू में जब थ्री को से डिवाइड करेंगे तो ये दशमलव छः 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 आएगा और दशमलव छः छः को हम लोग दशमलव छः बार लिखते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा दशमलव छः बार, यानी दशमलव चार का चार बार का जो वर्गमूल है वो दशमलव छः बार है। तो ये बड़ा आश्चर्यजनक है कि संख्या दशमलव चार बार है और उसका वर्गमूल उससे बड़ा दशमलव छह बार बता रहा है। यहाँ पर इस तरह से देखने पर एक साधारण आदमी से पूछेंगे कि ये तो भाई दशमलव चार है, और वर्गमूल जनरली क्या होता है कि जो संख्या होती है उससे छोटा ही होता है, लेकिन यहाँ पर देखने से बड़ा लग रहा है, लेकिन ये छह बाई टू बाई थ्री है और ये फोर बाई नाइन है एक्चुअली। तो इस तरह से हम लोग वर्गमूल इसका निकाल लेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं क्या है। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स में है कि यदि दशमलव एक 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 डैश डैश डॉट डॉट को एक बटा नौ लिख रहे हैं तो दशमलव चार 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 डॉट डॉट को क्या लिखेंगे? तो आप चाहें तो डायरेक्ट इसे लिख सकते हैं, दशमलव चार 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 ये है तो ये हो जाता है दशमलव चार बार। जो अंक दशमलव के बाद बार बार रिपीट होता है, बार बार आता है, उस पर बार लगा देते हैं। तो ये चार बार और चार बार को साधारण भिन्न में बदलेंगे तो ये चार बटा नौ हो गया। और यहां पर दिया है कि दशमलव एक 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 को एक बटा नौ लिख रहे हैं तो दशमलव चार चार को क्या लिखेंगे, तो दशमलव चार चार को चार बटा नौ लिख देंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
देखिए, ये एक एक्सप्रेशन दिया है, एक समीकरण दिया है कि दशमलव एक का बार का स्क्वायर, फिर ये करली ब्रैकेट में दिया है वन माइनस नाइन इंटू दशमलव एक छः, केवल छः पर बार लगा है, का स्क्वायर और करली ब्रैकेट बंद और ये आंसर। तो ये एक सिंपल इक्वेशन है, इसे कैसे सॉल्व करेंगे? तो देखिए, इसे साधारण भिन्न में बदलना ही होगा। तो दशमलव एक बार को एक बटा नौ और इसका स्क्वायर दिया है तो स्क्वायर कर देंगे और ये ब्रैकेट लगा दिए, ये वन माइनस नाइन। अब देखिए ये दशमलव एक छः, छः पर बार लगा है, एक पर बार नहीं लगा है, तो इसको साधारण भिन्न में कैसे बदलते हैं? तो वीडियो के पार्ट वन में मैंने ये बताया है, यहां उसका यूज करेंगे। तो देखिए ये जो सोलह है, सोलह माइनस वन कर देंगे, यानी जितने अंक पर बार नहीं लगा रहता है वह अंक पूरी संख्या में से माइनस कर दिया जाता है। अब देखिए हर में क्या होगा, जितने अंक पर बार लगा है उतने नौ बनाते हैं, और जितने पर बार नहीं लगा है, दशमलव के बाद एक पर कोई बार नहीं लगा है तो उसके बदले जीरो बनाते हैं। अब ये स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दिए। अब देखिए यहां वन बाई नाइन का होल स्क्वायर, ब्रैकेट बंद, माइनस नाइन, और सोलह में से एक निकल जाएगा पंद्रह, और पंद्रह से नब्बे काट देंगे तो ये हो जाएगा, करेंगे तो ये छत्तीस हो गया। अब ये आ गया ऐसे, तो एक बटा नौ का होल स्क्वायर वन माइनस, देखिए ये छत्तीस हो गया है क्योंकि ये वर्ग है और नौ से ये कट जाएगा तो ये एक बटा चार हो गया। अब देखिए चार में से एक निकाल देंगे तीन, तो ये एक बटा नौ गुणे नौ और यहां पर आ गया तीन बटे चार, और एक तीन से एक नौ कट गया तो ये तीन हो गया, तो एक बटा सत्ताईस गुणे चार और चार सात अट्ठाईस, चार दूनी आठ दो दस, यानी एक बटा एक सौ आठ आ गया और एक बटा एक सौ आठ ऑप्शन बी सही है। तो यहां पर एक छोटी सी मिस्टेक इसके पहले हो गई थी, अब वो सुधार लिया गया। देखिए पंद्रह हो जाएगा और पंद्रह नब्बे कट जाएगा, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह छह का नब्बे, फिर एक बटा छह आएगा, एक बटा छह का वर्ग करेंगे तो एक बटा छत्तीस आ गया और नौ से ये छत्तीस चार बार में कट गया तो एक बटा चार आ गया। अब चार को यहाँ सॉल्व कर लिए तो एक बटा नौ, नौ गुणे नौ, नौ का स्क्वायर है तो नौ गुणे नौ लिख लिए और तीन बटा चार, तीन से नौ तीन बार में कट गया तो ये नौ तिरी सत्ताईस, सत्ताईस में चार का गुणा किए एक सौ आठ आ गया। तो इस प्रकार से इस इक्वेशन को हम लोगों ने बड़ा इजीली सॉल्व कर लिया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
तो देखिए क्वेश्चन नंबर आठ में है कि जीरो दशमलव थ्री फोर सिक्स सेवन पर बार लगा है, प्लस इसमें पॉइंट वन थ्री और थ्री थ्री पर बार लगा है, इनको ऐड करना है। तो ऐड ऐड हम लोग इसके पहले भी किए हैं, लेकिन ये यहाँ पर दो ऐसे डिजिट हैं जो रिपीट नहीं हो रहे हैं और इसके बाद वाले दो डिजिट रिपीट हो रहे हैं। इसी तरह यहाँ से दो डिजिट रिपीट नहीं हो रहे हैं, इसके बाद वाले रिपीट वाले हैं। तो इनको कैसे ऐड करेंगे, वैसे ही ऐड करेंगे। इसमें ट्रिक क्या इस्तेमाल होगा कि इसको तीन पेयर लिखेंगे, यानी कैसे लिखेंगे, दशमलव three four six seven six seven six seven. देखिए ये तीन पेयर हमने लिख लिया और इसी तरह से इसको लिखेंगे पॉइंट वन थ्री, फिर three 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 three, ये लिख लिए। और इनको देखिए ऐड करना है, ऐड करेंगे तो सात तीन दस, और इधर से जब आएगा तो चलिए यहाँ पर दस लिख देती है जीरो, और छः तीन नौ एक दस जीरो हो गया। अब सात तीन दस एक ग्यारह एक आ गया, छः तीन नौ एक दस, फिर सात तीन दस एक ग्यारह, छः तीन नौ एक दस, चार तीन सात एक आठ और तीन एक चार और दशमलव और जीरो। तो आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि ये देख रहे हैं कि ये चार आठ रिपीट नहीं हो रहा है और रिपीट क्या हो रहा है, जीरो वन जीरो वन, और यहां भी चूंकि इधर से ये आता चला आएगा तो यहां भी जीरो वन आपको मिलेगा, यानी दशमलव फोर एट जीरो वन ये रिपीट हो रहा है और यही आंसर है। तो ये आंसर ऑप्शन बी में है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है थ्री पॉइंट सेवन सिक्स पर बार लगा है minus one point four five seven six, यहां पर तीन डिजिट्स पर बार लगा है और एक डिजिट पर बार नहीं लगा है, और यहां पर सारे ऑप्शंस जो हैं बार में दिए हुए हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे, देखिए ये कुल मिलाकर के चार डिजिट है और ये दो डिजिट है, तो चार डिजिट और दो डिजिट का जो हम लोग इसको जब चार बना लेंगे, माने इसको दो पेयर लिखकर चार बन गया। इसके बाद यहां से ये रिपीट होगा तीन डिजिट, तब इसको हम तीन यानी तीन पेयर लिखेंगे, तब इसका हम लोग दो पेयर लिख पाएंगे। तो देखिए आइए समझते हैं कैसे ये हो रहा है। Three point seven six seven six, देखिए यहां पर इतना करने पर one point four five seven six ये एडजस्ट हो गया। अब देखिए ये तीन अंक रिपीट हो रहा है, तो यहां से seven six seven six seven six हमने तीन पेयर इसके बनाए, तो इसके दो पेयर लिख, इसके फाइव सेवन सिक्स के दो ही पेयर लिख पाएंगे। देखिए five seven six five seven six ये पेयर लिख लिए। फिर हम अगला इसका तीन पेयर बनाएंगे seven six seven six seven six, और फिर हम इसका दो पेयर और लिख लेंगे, five seven six five seven six. ये इसमें ट्रिक इस्तेमाल की गई है। अब देखिए सिक्स में से सिक्स निकल गया जीरो, सेवन में से सेवन निकल गया जीरो, सिक्स में से फाइव निकल गया वन, सेवन में से सिक्स निकल गया वन, सेवन सिक्स सिक्स। अब यहां पर देखिए सिक्स आ गया और यहां सेवन है, तो सोलह में से सात निकल गया नौ, और यहां बचा देखिए छह, छह में से पांच निकल गया एक, छह में से छह निकल गया जीरो, सात में से सात निकल गया जीरो। अब यहां पर आ गया छह में से पांच निकल गया एक, फिर सत्रह यहां पर सात में से छह निकल गया एक, छह में से सोलह में से सात निकल गया नौ, फिर सात में से छह में से पांच निकल गया एक, छह में से छह निकल गया जीरो, सात में से सात निकल गया जीरो, यहाँ पर छह में से पांच निकल गया एक, सात में से चार निकल गया तीन दशमलव तीन में से एक निकल गया दो। अब यहां हम लोगों को रिपीटिशन चेक करना है कि कितने नंबर रिपीट हो रहे हैं। तो आप ध्यान से देखिए, ये नंबर यहां से रिपीट हो रहा है और ये देखिए यहां, तो ये देखिए one double zero one nine one, one double zero one nine one, और फिर इधर भी आपको वो मिलेगा। तो ये फोर जो कुल मिलाकर ये सिक्स डिजिट्स ऐसे हैं जो रिपीट हो रहे हैं और उसमें ये थ्री रिपीट नहीं हो रहा है। तो इस नंबर को हम लोग कैसे लिख लेंगे, तो ये हो जाएगा two point three one double zero one nine one और इतने के ऊपर हम बार लगा देंगे और यही हमारा आंसर है। तो ये हम लोग इसे सबट्रैक्ट किए थे और ये आंसर आ गया। तो ये आंसर ऑप्शन ए, ए में सही हो रहा है, यानी 2.3 और one double zero one nine one, और यही हमारा ये ऑप्शन आ गया। तो देखिए यहां पर जो ट्रिक इस्तेमाल की गई कि पहले हम लोग ये चार डिजिट को एडजस्ट कर दिए, फिर ये दो दो था तो इनके तीन पेयर लिख लिए ये, और ये तीन तीन के हैं तो इसके तीन पेयर में इसके दो पेयर एडजस्ट हुए, फिर इसका तीन पेयर नेक्स्ट लिखिए तो इसका दो पेयर एडजस्ट हुए। ये ट्रिक यहां पर इस्तेमाल की गई। तो I hope कि ये बात आपको समझ में आ गई और डायरेक्ट हम लोग बार में आंसर पा गए और यही इसका सबसे बेस्ट मेथड था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए यहां पर क्वेश्चन नंबर 10 में है कि point six four six divided by zero one three और एट पर बार लगा है। यहां पर देखिए सिक्स पर बार नहीं है, दो डिजिट पर बार है और बीच में डिवीजन का चिन्ह है।
तो जब डिवीजन का चिन्ह होगा तब इसे सिंपल फ्रैक्शन में बदलना ही होगा, यानी साधारण भिन्न में बदलकर ही हम लोग काम करेंगे। तो कैसे करेंगे इसको देखिए, पॉइंट सिक्स फोर सिक्स इस पर बार लगा है और ये डिवाइड का चिन्ह है, zero point one three eight पर बार लगा है। तो इसे साधारण भिन्न में बदलने के लिए सिक्स फोर सिक्स माइनस सिक्स, दशमलव के बाद जितने अंक पर बार नहीं लगा होता है उसे माइनस कर देते हैं, और जितने अंक पर बार लगा होता है उतने नौ बना लेते हैं, और जिस पर बार नहीं लगा होता है उतने जीरो, ये अंश में, अरे हर में यानी डिनोमिनेटर में। अब यहाँ पर भाग है, फिर यहाँ पर देखिए ये एक सौ अड़तीस माइनस तेरह लिखेंगे और अपान नौ और डबल जीरो। तो देखिए यहाँ पर छियालीस है, इसमें से छः निकल गया तो छः सौ चालीस बटा नौ सौ नब्बे हो गया। ये भाग का चिन्ह, आठ में से तीन निकल गया, पांच बचा, और तीन में से एक निकल गया दो, और ये एक यानी एक सौ पच्चीस बटा नौ सौ। अब देखिए छह सौ चालीस बटा नौ सौ नब्बे में एक सौ पच्चीस बटा नौ सौ का भाग देना है, तो क्या करेंगे, इस भाग के चिन्ह को गुणा में जब तब्दील करेंगे तो ये पलट जाता है, यानी छह सौ चालीस बटा नौ सौ नब्बे गुणे नौ सौ बटा एक सौ पच्चीस। पच्चीस। देखिए एक जीरो से हम इसका एक जीरो काट दिए, अब ये नौ से कट गया, ग्यारह नवा निन्यानवे, नौ एकम नौ, नौ एकम नौ, नौ से कट गया, और ये दस से कट गया, नौ दहा में नब्बे, तो ये नौ से ये कट गया और नौ से ये भी कट गया। अब पांच से देखिए ये कट जाएगा, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस और पांच दूनी दस। अब पांच से ये भी कटेगा, देखिए पांच एकम पांच, पांच दूनी दस और पांच आठ चालीस और पांच पाँचे पच्चीस। तो अब यहां पर देखिए दो आठ है सोलह और दो दूनी चार एक पांच, दो एकम दो, दो सौ छप्पन और ग्यारह पाँचे पचपन। तो दो सौ छप्पन बटा पचपन इसका आंसर हो गया। दो सौ छप्पन बटा पचपन यानी ऑप्शन सी सही है। तो देखिए इसमें कुछ हम लोगों ने नहीं किया, बिल्कुल इसको एक सिंपल भिन्न में यानी साधारण भिन्न में इसको कन्वर्ट कर लिया और फिर यहाँ पर जो डिवीजन का साइन है, चिन्ह है, इसको गुणे के चिन्ह से बदल दिए तो इसको ऊपर बिल्कुल ये बदल देते हैं, यानी अंश का हर और हर का अंश कर देते हैं और फिर यहाँ पर हम लोगों ने इसे कैंसिल करके दो सौ छप्पन बटा पचपन निकाल लिया। तो फ्रेंड्स ये सॉल्यूशन आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा और इसको ठीक से और समझने के लिए वीडियो का पार्ट वन जरूर देखिए ताकि वहां से और आपको कॉन्सेप्ट ठीक से मालूम हो सके। अगर आपने ये मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर भी करें और लाइक जरूर करें ताकि मुझे संतोष हो। आपसे विदा लेता हूं इस शुभकामनाओं के साथ कि आप अपनी तैयारी में ठीक से लगे रहें। नमस्कार।